दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है तो आपको इस चैनल के माध्यम से रियल ऑथेंटिक दी जाती है। ज़्यादा बात न करते हुए सीधे आते हैं मुद्दे की तरफ। और आज का मुद्दा है उत्तर प्रदेश के सभी स्कूल-कॉलेज को 16 तक बंद करने के संबंध में जारी आदेश के बारे में। साथ ही अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, नए shiksha sewa chayan aayog के गठन के बारे में, UP TGT PGT, इसके अलावा बिहार से निकली 1,70,000 पदों पर नई शिक्षक भर्ती के बारे में एक एक करके सारी अपडेट हम कवर करते हैं। उससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट को लेकर। और सबसे पहली अपडेट देखने के लिए मिलती है, उत्तर प्रदेश में नहीं मिली नौकरी तो शिक्षक बनने चल दिए बिहार। जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर शिक्षक भर्तियों का इंतजार करते करते लाखों बीएड बीटीसी अभ्यर्थी ओवरएज होने की कगार पे हैं या फिर ओवरएज हो चुके हैं। लेकिन अभी भी शिक्षक भर्तियों को लेकर अगर बात की जाए तो बिहार में शिक्षक भर्ती की बड़ी संख्या में पद देखने के लिए मिले हैं। अब उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों को भी वहां पर सम्मिलित होने का मौका मिला। तो अगर बात की जाए UP शिक्षक भर्ती के लिए, वर्षों से इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों ने बिहार का रुख किया है। वहां के 1,70,000 पदों पर होने जा रही भर्ती के लिए, जिसके लिए केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा क्वालिफाई कर चुके अभ्यर्थी वहां पर आवेदन कर सकते हैं। बड़ी संख्या में उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन कर रहे हैं। आवेदन की अंतिम तारीख 12 जुलाई है। बिहार में प्राथमिक शिक्षक के अगर बात की जाए 79,943 के समथिंग पदों पर माध्यमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक की भर्ती होने वाली है। तो वहीं अगर बात की जाए टीजीटी के 32,916, पीजीटी के 57,602 पदों पर भर्ती देखने के लिए मिलेगी। पहले बिहार सरकार के माध्यम से दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों को शामिल करने पर रोक लगाई गई थी, लेकिन बाद में सभी सीटेट पास अभ्यर्थियों को मौका देने की बात की गई। साथ ही साथ ऐसे सीटेट के अभ्यर्थी जो 2021 में यानी कि 2023 में होने वाली परीक्षा में बैठने वाले हैं, उन सभी को भी आवेदन करने के लिए पात्र कर दिया गया। अभ्यर्थी क्या कहते हैं वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। प्रयागराज के अभ्यर्थी का कहना है कि शिक्षक भर्ती की तैयारी करें संदीप कुमार के माध्यम से बिहार शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन किया गया है। आवेदन कर चुके संदीप का कहना है कि खाली बैठकर UP में शिक्षक बनने का इंतजार करने से बेहतर है कि बिहार शिक्षक भर्ती में प्रयास किया जाए। इसी तरीके से अन्य अभ्यर्थियों के माध्यम से भी अपनी अपनी राय दी गई है, जो कि पूरे तरीके से सही भी हैं कि अगर आपको अन्य राज्यों में शिक्षक बनने का मौका मिले तो छोड़ने के बजाय अपने काम को फोकस करने की आवश्यकता है। बेशक उत्तर प्रदेश में जब तक नहीं आ रही तब तक तो आप लोग कोशिश कर ही सकते हैं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर कई जिलों के अंदर इस प्रकार के आदेश जारी किए जाएं जहां पे स्कूल, कॉलेज, इसके अलावा सभी शैक्षिक संस्थानों को बंद करने संबंधित जो आदेश हैं वो जारी हो रहे हैं। इसी के संबंध में एक और कार्यालय आदेश आप सभी को देखने के लिए मिलता है, जिसके बारे में जानकारी लिखी हुई है कि अगर बात की जाए जनपद सहारनपुर के अंदर कांवड़ यात्रा की बढ़ती भीड़ को देखते हुए यहाँ पे स्कूल, कॉलेज, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक, सीबीएसई, आईसीएसई, इसके अलावा प्राप्त सहायता प्राप्त जो जो भी डिग्री कॉलेज हैं, सभी स्कूल और कॉलेजों को आठ से लेकर सोलह तारीख तक बंद करने का यहाँ से जो आदेश है वो जारी कर दिया गया है, जिसके बारे में जिला निरीक्षक के माध्यम से संबंधित आदेश भी जारी करते हुए इसके बारे में जानकारी दे दी गई है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है नई शिक्षा सेवा आयोग के बारे में, क्योंकि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर भी नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती हो या फिर TGT PGT हो, ये सभी प्रोसेस आपको अब नई शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन नई शिक्षा सेवा आयोग को लेकर क्या स्थिति है, इसके बारे में भी जानकारी आज के अलग अलग समाचार पत्रों में दी गई है। लिखा हुआ है कि सबसे भारी भरकम होगा नया शिक्षा सेवा आयोग, और उसकी वजह देखने के लिए मिलती है कि उच्च शिक्षा विभाग से लेकर माध्यमिक शिक्षा विभाग, इसके अलावा और भी अलग अलग प्रकार के विभागों के अंदर होने वाली शिक्षक भर्ती अब नए शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से होगी, और यही वजह है कि सभी भर्ती बोर्डों में सबसे ज़्यादा भारी भरकम भी होगा। नए आयोग में एक अध्यक्ष के अलावा ग्यारह सदस्यों की नियुक्ति का प्रावधान प्रस्तावित है। इनका कार्यकाल तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष अधिकतम देखने के लिए मिलेगा। प्रदेश की सबसे बड़ी भर्ती संस्था उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एक अध्यक्ष, इसके अलावा आठ सदस्य देखने के लिए मिलते हैं। इसी प्रकार अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अंदर भी अगर बात की जाए, एक और आठ का रेशियो देखने के लिए मिलता है। वर्तमान में सबसे बड़ा आकार उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का है, जो 4500 से अधिक सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय प्रधानाचार्य शिक्षकों की भर्ती करने के साथ ही संबंधित विवादों का निस्तारण भी करता है। इसमें एक अध्यक्ष, इसके अलावा 10 सदस्य देखने के लिए मिलते हैं। अब नए शिक्षा सेवा आयोग में एक सदस्य बढ़ जाएगा, बस इतना ही बड़ा होगा। लेकिन सवाल ये होगा कि जो अलग-अलग मिलकर आयोग एक भर्ती को नहीं करवा पाते थे, अब क्या एक ही आयोग सारी भर्तियों को करवा पाएगा? ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि जैसा कि आप सभी ने देखा होगा कि पहले किसी जगह से निकालने, पानी को निकालने के लिए एक अलग-अलग पाइप लगे हुए थे। अब उस पाइप को हटाकर उससे एक इंच पाइप बढ़ा करके सिर्फ एक ही पाइप लगा देना, क्या यहाँ से वाटर के फ्लो को संभाल पाएगा? ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। कुछ ऐसा ही आपको शिक्षक भर्ती में देखने के लिए मिलने वाला है। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि नया शिक्षा सेवा आयोग का गठन कब तक होगा, तो इसके बारे में जानकारी लिखी हुई है कि 24 जुलाई के पहले आयोग के गठन की उम्मीद है। जैसा कि आपको नीचे देखने के लिए मिलेगा कि नए आयोग की अधिसूचना 24 जुलाई से पहले आने की उम्मीद जताई जा रही है। नए शिक्षा सेवा आयोग का ड्राफ्ट बनकर शासन को भेजा जा चुका है। सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती शुरू करने को लेकर दाखिल की गई याचिका की सुनवाई 24 जुलाई को होने वाली है।
अब इसी मुद्दे को ध्यान में रखते हुए उम्मीद जताई जा रही है कि 24 से पहले नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर गठन हो जाएगा और अधिकारी भी इस बात को लेकर पुष्टि करते हैं। देखना यह है कि क्या होता है, क्योंकि इसी के माध्यम से सब कुछ देखने के लिए मिलेगा। चाहे अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन हो या फिर TGT PGT परीक्षा हो या फिर इसके अलावा कोई भी शिक्षक भर्ती, क्योंकि नया शिक्षा सेवा आयोग न बन पाने की वजह से शिक्षक भर्तियों से संबंधित सभी जो प्रोसेस हैं बंद पड़े हुए हैं। अब नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर इसी महीने उम्मीदें जताई गई हैं। अगर ये सब कुछ ठीक होता है तो ये इससे ज़्यादा अच्छी और बड़ी अपडेट नहीं होगी। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT को लेकर। TGT PGT के संबंध में जैसा कि आप जानते हैं कि अभ्यर्थी जो एक एक दो दो नंबर से रह गए थे, अब उनको नौकरी के लिए इंतज़ार ख़त्म हो रहा है। इसी के संबंध में TGT PGT को लेकर अगर बात की जाए तो 2016 की वेटिंग लिस्ट के संबंध में कल से इनकी काउंसलिंग देखने के लिए मिलेगी। 2016 की काउंसलिंग हो जाने के बाद में TGT PGT 2021 की वेटिंग लिस्ट के अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि टीजीटी 2016 की वेटिंग लिस्ट के चयनित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग सोमवार से शुरू की जाएगी। साथ ही अगर बात की जाए 14 जुलाई तक ये चलेगी, उसके बाद में 2021 की वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों का यहाँ से जो प्रोसेस है वो शुरू होगा, जिसके संबंध में माध्यमिक सचिव के माध्यम से इसको लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ से जानकारी दे दी गई थी कि कौन-कौन से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो काउंसलिंग में सम्मिलित होंगे। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.